हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग एसएसटी के सेकंड चैप्टर जिसका नाम क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ मैप्स, इस चैप्टर को पढ़ रहे थे। और इस चैप्टर में अभी तक हम लोगों ने ग्लोब और मैप के बीच में कंपैरिजन किया था, मैप्स के लैंग्वेज के बारे में जाना था। इसके अलावा हम लोगों ने मैप से मैप पर डायरेक्शन को फाइंड करना सीखा था। प्यारे बच्चों, आज हम लोग स्केल ऑफ the Map यानी मैप का पैमाना, ठीक है, इस टॉपिक को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, कि स्केल ऑफ मैप क्या होता है और ये हमें स्केल क्यों ज़रूरत होती है मैप, मैप के लिए, ये जानेंगे। प्यारे बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic scale of the map. A map can never be as big as area और region by it, it is much smaller, so scale has to be use to draw a map. यहाँ पर क्या बात कही गई, यहाँ पे कहा गया है कि जो भी, जिस भी चीज़ का आप एरिया बनाते हो, चाहे आप मान लो आप नोएडा में रहते हो तो नोएडा का एरिया बनाया, सॉरी नोएडा का मैप बनाया कि नोएडा में कौन सी चीज़ कहाँ पर है, है ना। या आप कहीं पे भी होते हो या किसी भी आप, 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 आप जैसे कि, अ, आप किसी कंपनी में काम करते हो तो वहाँ का भी एक मैप बनता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पे रहेगी, है ना, उसकी पूरी लोकेलिटी का एक मानचित्र तैयार किया जाता है। ठीक है, तो मैप कहीं का भी आप बनाइए, छोटी से छोटी जगह का, बड़ी से बड़ी जगह का मैप बनाइए, तो वो जो मैप होता है can never be big as the area और रीजन सोन बाय it. ठीक है, इसका मतलब है कि जो मैप होता है वो कभी भी उतना बड़ा नहीं होता जितना बड़े एरिया का बना रहे होते हैं। आप सोचिए, इतना बड़ा नोएडा, नोएडा शहर है, क्या आप पूरे नोएडा शहर को, अ, एक मैप पे बना सकते हो? मान लो वो, अ, दो लाख स्क्वायर किलोमीटर की एरिया है, तो क्या आप दो लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया एक छोटे से कागज़ पे बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। ठीक है, तो map can never be big as the area और रीजन सोन बाई it, यानी जिस एरिया को आप दिखा रहे हो उतने बड़े एरिया को आप मैप पे नहीं दिखा सकते हो। ठीक है, बल्कि आप it is much smaller, बल्कि आप उसके छोटे से भाग को दिखा सकते हो। ठीक है, so a scale has to be use to draw a map. इसलिए हम क्या करते हैं, उतने बड़े एरिया को केवल एक मैप में, कागज़ में दिखाने के लिए, जो है उसके नक्शे को दिखाने के लिए जो है हम लोग स्केल का इस्तेमाल करते हैं, एक पैमाने का इस्तेमाल करते हैं, यानी एक मापदंड हम बनाते हैं जिस मापदंड की मदद से हम किसी भी एरिया को ड्रॉ करते हैं। ठीक है मेरे बच्चों, तो कुल मिला के क्या बात निकली कि स्केल क्या होता है। स्केल का मतलब हुआ the ratio between actual distance on the earth and the distance on the map. यानी स्केल जो होता है वो एक तरह का रेशियो होता है, एक अनुपात होता है जो पृथ्वी पर एक्चुअल डिस्टेंस और मैप पर डिस्टेंस के बीच, के बीच का जो रेशियो होता है। जैसे मान लो कि पृथ्वी पर कोई दो जगह है और वो दो किलो, मान लीजिए दो किलो, अ, मान लीजिए वो सौ किलोमीटर है ठीक है, कितने किलोमीटर है? सौ किलोमीटर पृथ्वी पर दो जगह। मान लीजिए कानपुर से लखनऊ की जो दूरी है अस्सी किलोमीटर है, ठीक है, तो क्या अस्सी किलोमीटर को आप Map पे दिखा दोगे कि अस्सी किलोमीटर यहाँ से यहाँ तक? नहीं, आप वहाँ पे एक स्केल ले लोगे, एक यूनिट ले लोगे कि भाई ये जो अस्सी किलोमीटर है ये एक सेंटीमीटर के बराबर या एक मिलीमीटर के बराबर है, यानी एक मिलीमीटर जो अस्सी किलोमीटर उसकी क्वांटिटी बराबर ले ली एक मिलीमीटर, तो एक मिलीमीटर को तो Map पे ड्रॉ कर सकते हो, है ना, तो वो जो एक मिलीमीटर वो अस्सी किलोमीटर को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो ये होता है Map, ठीक है, जो पृथ्वी पर दो पॉइंट के बीच डिस्टेंस के, के एक्चुअल डिस्टेंस और Map पर डिस्टेंस के बीच का रेशियो बताता है, ठीक है। अब इस Map का, इस स्केल का इस्तेमाल जो है used in a map is always shown in a corner of the map. Scale का इस्तेमाल इस Map में किया जाता है और Map में ये हमेशा Map के कॉर्नर पे, कोने के साइड पे लिखा रहता है, ठीक है। अब ये जो इतनी बातें आपने जानी Map के बारे में, वो हम लोग एग्जाम्पल की मदद से भी सपोज मान लेते, मतलब उसको देख लेते हैं। जैसे यहाँ देखिए एक एग्जाम्पल दिया है, suppose there is a two place A and B on the earth. मान लीजिए पृथ्वी पर दो जगह है, एक का नाम ए है, एक का नाम दो है, ठीक है। अब ए और बी के बीच में जो एक्चुअल डिस्टेंस है वो सौ किलोमीटर है, but on a given map, परंतु जो Map है वहाँ पर उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो एक सेंटीमीटर दिखाया गया है, ठीक है। तो then we will say, तो हम कह सकते हैं कि जो Map पर जो स्केल है, Map पर जो स्केल है वो एक सेंटीमीटर बराबर एक किलोमीटर है, सॉरी सौ किलोमीटर है, यानी एक सेंटीमीटर आपने ड्रॉ किया वो एक सेंटीमीटर बराबर सौ किलोमीटर के हो जाएगा, ठीक है। यही हमारा स्केल है जो हमारे कॉर्नर पे, Map के कॉर्नर पे लिखा हुआ दिखाई देता है हमें। The scale of the map can be shown in another way. अब ये जो स्केल है Map का, कोई एक ही तरीका नहीं होता, इसको दूसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है। We will call it linear scale, और इस जो दूसरा तरीका होता है उसे लीनियर स्केल कहा जाता है। अब लीनियर स्केल क्या होता है? A line is a drawn in a corner of the map. जो आप किसी Map के कॉर्नर पर कोई लाइन ड्रॉ करते हो, ठीक है, it divided into two equal part, तो दो, uh, इसके दो इक्वल पार्ट्स होते हैं, मतलब इसके कई इक्वल पार्ट्स होते हैं। प्रत्येक पार्ट जो होता है वो क्या इंडिकेट करता है, वो एक्चुअल पृथ्वी पर जो ज़मीन पर जो एक्चुअल जो डिस्टेंस होता है, वास्तविक दूरी होती है, उसको प्रदर्शित करने का काम करता है। Look at the scale shown below. अब यहाँ पे जो स्केल दिया गया है इसको देखिए। अब यहाँ पे ए से लेकर के आखिर तक जो है वो 800 किलोमीटर है। अब हर, और ये 800 किलोमीटर हर समान दूरी पे इक्वली क्या है, डिवाइड है, यानी 100 100 पे डिवाइड है। तो यहाँ देखिए ए और सी के बीच में क्या हो गया, यहाँ पर 200 किलोमीटर, जबकि ए और बी के बीच में 100 किलोमीटर है। ए और और डी के बीच में देखिए कितना किलोमीटर हो गया, 300 किलोमीटर। तो यानी मैं ए और बी के बीच में 100, बी और सी के बीच में 100 और सी और डी के बीच में 100, तो कुल मिला के 300 किलोमीटर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर A B C B C C D और डी ई ये इक्वली लेंथ हैं जो लाइन पर बने हुए हैं और प्रत्येक लेंथ जो है वो 100 किलोमीटर पृथ्वी पर जो डिस्टेंस है उसको इंडिकेट करने का काम कर रहा है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस स्केल, अब ये जो स्केल है, ये जो स्केल है वो वास्तव में क्या है, a distance equal to the line A B, जो लाइन ए बी पर इक्वली डिस्टेंस का, डिस्टेंस को इक्वली डिवाइड करता है 100 किलोमीटर को पृथ्वी पर। ठीक है, तो a distance equal to the line A C, अब इसी को आप देख सकते हो कि जो डिस्टेंस है ए और सी के बीच में वो 200 किलोमीटर बराबर बराबर दूरी पर है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये बातें समझ में आई होंगी। आइए आगे देखते हैं।
प्यारे बच्चों, thus by the use of scale, scale के इस्तेमाल से we can know the actual ground distance between two places. ठीक है, आप इस स्केल की मदद से ये जान सकते हो कि जो दो प्लेसेस के बीच में एक्चुअल डिस्टेंस कितनी है वो आप इसी इन्हीं स्केल की मदद से जान सकते हो। ठीक है, जो आप Map पे ड्रॉ करते हो। A map not drawn according to the scale, कि कभी भी जो Map होता है वो स्केल के अकॉर्डिंग ड्रॉ नहीं किया जाता है। ठीक है, a map not drawn according to scale, जब किसी Map को स्केल के आधार पे ड्रॉ नहीं किया जाता तो उसे क्या कहा जाता है, स्केच कहा जाता है। लेकिन अगर आप स्केल के आधार पे करोगे तो वो Map बना देगा, लेकिन Map जो क्या नाम है बिना स्केल के ड्रॉ किया जाता है उसे स्केच कहा जाता है। ठीक है, इस बात को आप उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझेंगे कि Map में स्केल का क्या महत्व है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।